प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या में कई आस्था के केंद्र हैं, लेकिन अयोध्या में एक ऐसा चमत्कारी पेड़ है जिसकी टहनियों और डाल पर प्रभु श्री राम का नाम अपने आप उभर जाता है। मैं आपको दिखाता हूं ये खूबसूरत सा और चमत्कारी पेड़। और बताया गया है कि जब हनुमान जी को एक स्वप्न आया था और उसके बाद एक साधु ने यहाँ पर आकर इस पेड़ की खोज करी थी। आप देखिए कि यहाँ ये गांव वालों के साथ साथ जो भी अयोध्या घूमने आता है उनके लिए ये आस्था का विषय है और इस वृक्ष को राम वृक्ष का नाम दिया है। तमाम लोग यहाँ पर आते हैं, यहाँ की पूजा करते हैं। और ये श्री राम नगरी से जो एक पूरा सटा हुआ ग्रामीण क्षेत्र है भीखी का पुरवा, यहाँ से कुछ दूर पर गोरखपुर अयोध्या हाईवे भी है। तो ये माना जाए कि लोगों की जो आस्था है वो इस पेड़ में है। बताया जाता है ये कदम जो प्रजाति का पेड़ है और इसमें जो राम नाम के जो आप देख रहे हैं नाम लिखे, इनकी संख्या जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है। और ये भी बताया जाता है कि दशकों पहले इस वृक्ष पर भगवान राम का नाम जो है वो लिखा हुआ देखा गया था और इसकी जो आ, संख्या है वो बढ़ती जा रही है। गांव के हमारे साथ यहाँ पर आ, कुछ लोग मौजूद हैं, एक बार उनसे पूछते हैं। ये बताइए इस पेड़ की क्या विशेषता है?
जाओ।
जी बताइए।
अब वही है जो हम लोग बचपन से इसको देख रहे हैं।
हम्म,
जैसे बढ़ रहा है पत्ते पत्ते पे नाम लिखा जा रहा है, पेड़ पे लिख रहा है।
हम्म।
अब यहाँ हाँ लोग पहले एक बाबा रहते थे यहाँ पे मतलब पूजा पाठ करते थे तो वो ख़त्म हो गए।
तो लोग लोग भी यहाँ पर दर्शन करने। हाँ, हाँ, हाँ।
तब दूर दूर से लोग आते हैं इसको देखने के लिए।
आ, क्या कहना चाहेंगे भाई साहब आप? बड़ी बताया जा रहा है इसकी जो विशेषताएं हैं, बड़ी मान्यताएं हैं।
आ, आ, मेरा नाम प्रवीण है और मैं जौनपुर से हूँ।
हम्म,
आपकी तरह एक डिजिटल प्लेटफॉर्म चलाता हूँ, लेकिन आपको बता दें कि इस वृक्ष के बारे में जहाँ तक मैं जो जानता हूँ, ये जो वृक्ष है इस पर राम नाम की जो राम नाम का जो नाम है ना वो अपने आप आ जाता है।
हम्म, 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 हाँ,
और जब इसकी चर्चा हुई, जब इसकी चर्चा टीवी चैनलों पर शुरू हुई, तो आपको बता दें कि इस वृक्ष के बारे में जानने के लिए विदेशों में भी लोगों की उत्सुकता हुई।
अच्छा,
उसके बाद यहाँ से पूरा वैज्ञानिक टीम, नासा की वैज्ञानिक टीम आती है और इसको चेक करती है, लेकिन अभी आज तक वो लोग भी नहीं रिसर्च करके कुछ बता पाए कि आखिरकार राम का नाम कैसे आ जाता है।
हम्म, हाँ, हाँ,
तो कहीं न कहीं भगवान श्री राम की नगरी में है और ये प्रभु की लीला है।
हाँ, हाँ,
इस वृक्ष पर, इस वृक्ष की लोग दर्शन करने के लिए आते हैं।
बिल्कुल ठीक कहा इन्होंने, बिल्कुल।